दुनिया भर में कोरोना वायरस से संक्रमित मरीजों का आंकड़ा बढ़ता जा रहा है। दुनिया भर में फैली ये महामारी लोगों को घरों में रहने पर मजबूर करे हुए है। भारत में इसके खिलाफ जंग छेड़ते हुए प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने 24 मार्च को देश में 21 दिन के संपूर्ण लॉकडाउन की घोषणा की थी। वहीं दुनिया के सभी देश कोरोना से लड़ने के लिए अपने अपने स्तर पर प्रयास कर रहे हैं। पूरी दुनिया में फैले कोरोना वायरस ने अब तक चार लाख से ज़्यादा लोगों को अपनी चपेट में ले लिया है। वहीं दुनिया भर में मरने वालों का आंकड़ा इक्कीस हजार के पार पहुंच गया है। बड़े बड़े देशों की सड़कें आज वीरान पड़ी है। तमाम देशों में मौत का आंकड़ा बढ़ रहा है। इटली में सात हज़ार पाँच सौ तीन, स्पेन में तीन हज़ार छः सौ सैंतालीस, चीन में तीन हज़ार दो सौ सत्तासी, ईरान में दो हज़ार सतहत्तर, फ्रांस में एक हज़ार तीन सौ इकतीस, अमेरिका में नौ सौ चवालीस, ब्रिटेन में चार सौ पैंसठ, नीदरलैंड में तीन सौ छप्पन, जर्मनी में दो सौ छः, दक्षिण कोरिया में एक सौ छब्बीस लोग कोरोना के चलते अपनी जान गंवा चुके हैं। देश में अब तक कोरोना से 16 मौत हो चुकी है, लेकिन एक राहत की बात ये भी है कि लोग इस बीमारी से Recover कर रहे हैं। केरल में संक्रमित पाए गए मरीजों को आइसोलेशन में रखा गया था और इस बीमारी से तीन मरीजों ने Recover कर लिया है। इससे पहले केरल के दो मरीजों को कोरोना वायरस से सही होने के बाद अस्पताल से छुट्टी दे दी गई थी। इसमें एक का इलाज कासरगोड के कंझनगढ़ सरकारी अस्पताल में चल रहा था, जबकि दूसरे का अलपुझा मेडिकल कॉलेज में इलाज चल रहा था। दोनों की सेहत में सुधार के बाद इन्हें अस्पताल से छुट्टी दे दी गई थी। देश में अब तक Recover हुए लोगों को देखें तो केरल में चार, महाराष्ट्र में आठ, कर्नाटक में तीन, तेलंगाना में एक, उत्तर प्रदेश में ग्यारह, राजस्थान में तीन, दिल्ली में छः, हरियाणा में ग्यारह लोग इस बीमारी को हरा चुके हैं। देश में कोरोना पीड़ितों की संख्या छह सौ उनचालीस पहुंच गई है। लोगों से घरों में रहने की अपील की जा रही है, क्योंकि सोशल डिस्टेंसिंग ही इस वायरस से बचा सकती है। इसलिए अपने घरों में रहें और सुरक्षित रहें। Subscribe our channel and press the bell icon for more updates.